दोस्तों, इस वीडियो में हम हरियाणा के अप्रैल 2022 के कंप्लीट मंथ के करंट अफेयर्स करेंगे। तो स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sandeep Dhayal education में। फ्रेंड्स, हर बार की तरह हमने जो है इस महीने की अप्रैल 2022 की, इसके अलावा जो है मार्च अप्रैल 2022 और जनवरी से लेकर अप्रैल 2022 की करंट अफेयर्स की pdf फाइल बना रखी है। और इसके अलावा जो है पिछले साल 2021 कंप्लीट ईयर की भी pdf फाइल हमने बना रखी है, जिनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो इनके अंदर जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इस तरह से क्वेश्चंस इनके जो है कंप्लीट डिटेल्स के साथ में वो हमने pdf में करवाए हुए हैं। तो अगर ये pdf आप लेना चाहते हैं तो इनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और इसके अलावा जो है हमने इंडिया करंट अफेयर्स भी इसी तरह से बना रखी है, आपकी जो है चार महीने की भी है, जनवरी से लेकर अप्रैल 2022 की, और अप्रैल की भी है और मार्च अप्रैल की भी है, और 2021 से कंप्लीट ईयर की भी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इस तरह से क्वेश्चंस जो है हमने इंडिया करंट अफेयर्स के भी pdf फाइल में करवा रखे हैं। और दोस्तों, हमने जो है अपना Telegram चैनल भी लॉन्च कर रखा है, तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारा Telegram चैनल है, तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट, क्वेश्चंस और पोल इत्यादि जो हैं वो आपको यहाँ पर लगातार मिलते रहेंगे। तो दोस्तों, अगर आप pdf लेना चाहते हैं तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से buy कर सकते हैं। और हमारी Website है haryana current GK dot com, आप उस पर भी जो है विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर आप क्वेश्चंस कर सकते हैं और वीडियो और जो है pdf भी वहाँ से आप buy कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हरियाणा के किस ज़िले में खाद्य वस्तुओं की जांच के लिए लैब है? तो दोस्तों ये है करनाल में, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो खाद्य वस्तुओं की जांच के लिए खाद्य एवं औषधि प्रशासन विभाग के पास जो चंडीगढ़ और करनाल में दो लैब है। और इसके अलावा जो है अब पांच और नई लैब खोलने का प्रावधान किया जा रहा है, जो कि गुरुग्राम, फरीदाबाद, हिसार, अम्बाड़ा और रोहतक में जो है खोली जाएगी। नेक्स्ट है, हरियाणा के किन दो जिलों में किसान बाजार स्थापित किए जा रहे हैं? तो ये है पंचकुला और गुरुग्राम में, तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो किसानों को अपनी उपज सीधे उपभोक्ताओं को बेचने का अवसर प्रदान करने और किसानों को उनकी फसल के लिए बेहतर मूल्य प्राप्त हो, उसके लिए जो है पंचकुला और गुरुग्राम में ये दो किसान बाजार स्थापित किए जा रहे हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया विजय सांपला को, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो उन्हें जो है दूसरी बार चेयरमैन बनाया गया है। तो पंजाब सरकार में जो है सांपला 2008 से 12 तक जो पंजाब खाद्य बोर्ड के चेयरमैन थे और 2014 में जो है Punjab state forest development corporation के चेयरमैन भी रहे हैं।
नेक्स्ट है, एनएसएसओ के अनुसार किसानों की मासिक आय के मामले में हरियाणा देश में किस स्थान पर है? तो इसमें जो है हरियाणा तीसरे स्थान पर है, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो राष्ट्रीय सैंपल सर्वेक्षण संगठन यानी कि एनएसएसओ है ये, तो इसके अनुसार हरियाणा के किसान हर माह बाईस हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपये कमा रहे हैं और इसके अनुसार किसानों की मासिक आय के मामले में जो हरियाणा देश में तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में साढ़े सात सौ मेगावाट का नया पावर प्लांट लगाया जाएगा? तो ये लगाया जाएगा यमुनानगर में, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो दोस्तों इस समय हरियाणा के बिजली मंत्री रणजीत सिंह है। नेक्स्ट है, हरियाणा में केंद्र के प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट की किस धारा को लागू कर दिया गया है? तो ये है सत्रह ए, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो अब इसके लागू होते ही जो है बिना किसी की अनुमति लिए ही स्टेट विजिलेंस ब्यूरो आईएएस और आईपीएस अफसरों से लेकर चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी तक को रिश्वत लेते हुए पकड़ सकेगा। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में महाराजा अग्रसेन हवाई अड्डा बनाया जा रहा है? तो यह दोस्तों हिसार में, ऑप्शन डी इसका आंसर है। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार ने किस आयु वर्ग के वयस्क नागरिकों को मुफ्त बूस्टर खुराक लगाने की घोषणा की है? तो ये की अठारह से लेकर उनसठ वर्ष के नागरिकों को, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो पात्र लाभार्थी जो है वो हरियाणा के किसी भी सरकारी अस्पताल या डिस्पेंसरी में ढाई सौ रुपये की बूस्टर की डोज जो खुराक है कोरोना की वो मुफ्त में लगवा सकते हैं। नेक्स्ट हरियाणा के किस शहर में रक्षा मंत्रालय की पंद्रह एकड़ जमीन पर एनसीसी एकेडमी बनाई जाएगी? तो ये है घरौंडा, तो ऑप्शन ए इसका आंसर है। घरौंडा जो है वो करनाल में है और यहाँ पर पंद्रह एकड़ में ज़मीन पर जो एनसीसी एकेडमी बनाई जाएगी और यह एकेडमी राष्ट्रीय स्तर की रहेगी। नेक्स्ट है, शोध व नवाचार के लिए R F R foundation Nagpur Haryana के किस विश्वविद्यालय के साथ मिलकर काम करेगा? तो ये है हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय, तो जो कि आपके महेंद्रगढ़ के जयंतपाली में है और इसके जो है कुलपति भी प्रोफेसर टंकेश्वर हैं। नेक्स्ट हरियाणा के राज्यपाल ने हरियाणा पुलिस के कितने अधिकारियों और कर्मचारियों को राष्ट्रपति पुलिस पदक व पुलिस पदक से सम्मानित किया है? तो ये है बानवे, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो इसमें जो है हरियाणा पुलिस ग्यारह अधिकारियों और कर्मचारियों को जो है विशिष्ट सेवाओं के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक दिया गया है और इक्यासी अन्य को सराहनीय सेवाओं के लिए पुलिस पदक से अलंकृत किया है राज्यपाल ने। तो दोस्तों हरियाणा के राज्यपाल इस समय बंडारू दत्तात्रेय हैं। नेक्स्ट है, उत्तर भारत का पहला राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है अम्बाला छावनी के नगल में, जो कि लगभग 20 करोड़ रुपए की लागत से बनाया जाएगा और यह जो है चार मंजिला बिल्डिंग इसमें जो है बनाई जाएगी।
नेक्स्ट, हरियाणा में सामुदायिक किचन योजना के तहत श्रमिकों को कितने रुपए में भरपेट भोजन दिया जाता है? तो ये है दस रुपये में। तो दोस्तों हरियाणा में जो है सौ और स्थानों पर गरीब और ज़रूरतमंद लोगों को दस रुपये में भरपेट भोजन मिलेगा। इसके लिए जो है अभी ये जगह चिन्हित की गई है। तो अभी विभिन्न विभागों द्वारा पचास स्थानों पर कम्युनिटी किचन यानी कि सामुदायिक रसोई चलाई जा रही है। नेक्स्ट, हरियाणा की सबसे बड़ी सब्जी मंडी किस जिले में स्थित है? तो यह है दोस्तों पानीपत में। ये सबसे बड़ी सब्जी और फल मंडी है पानीपत में। नेक्स्ट, हरियाणा में मुख्यमंत्री व्यापारी सामूहिक निजी दुर्घटना बीमा योजना किन के लिए चलाई गई है? तो ये है व्यापारियों के लिए, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो इसके तहत ट्रेडर्स को मात्र पचास रुपये में पाँच लाख रुपए तक का बीमा कवर दिया जाता है। नेक्स्ट है, हरियाणा में नगर दर्शन पोर्टल का शुभारंभ किसने किया? तो इसका शुभारंभ किया है हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। और इसके लिए पोर्टल जो है वो है आपका Nagar Darshan dot U L B Haryana dot G O V dot in. तो अब नागरिक जो अपने वार्ड से संबंधित किसी भी प्रकार की मांग जो है वो नगर दर्शन पोर्टल पर डाल सकते हैं। नेक्स्ट, मंगोलिया में आयोजित सीनियर एशियन चैंपियनशिप में राधिका ने कौन सा पदक जीता है? तो इसमें दोस्तों राधिका ने रजत पदक जीता है। ऑप्शन बी इसका आंसर है। राधिका जब वो हिसार जिले के रहने वाली है और इन्होंने इस प्रतियोगिता में पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग फ्री स्टाइल में रजत पदक अपने नाम किया है। नेक्स्ट, हाल ही में किस हरियाणवी अभिनेता का निधन हो गया है? तो ये है दरियाव सिंह मलिक, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो बयासी वर्ष की आयु में जो इनका इनके गांव उगराखेड़ी में निधन हो गया। उगराखेड़ी पानीपत डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो उन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत जो उन्नीस सौ तिरासी में हरियाणवी भाषा में बनी फिल्म चंद्रावल से की थी, जो कि काफ़ी हिट हुई थी। और ये जो है वॉलीबॉल के प्रदेश स्तरीय खिलाड़ी भी रहे हैं। नेक्स्ट, हरियाणा के किस जिले में आठ साल बाद सरस मेले का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है गुरुग्राम में, जो कि नौ से लेकर बीस अप्रैल 2022 तक सेक्टर उनतीस में इसको जो आयोजन किया गया था। तो दोस्तों गुरुग्राम में इससे पहले यह सरस मेला 2013 में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है, पहलवान रवि दहिया ने एशियन कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने इसमें स्वर्ण पदक जीता है। ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो रवि दहिया सोनीपत जिले के रहने वाले हैं और उन्होंने इस प्रतियोगिता में सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में जो है स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। तो इससे पहले रवि दहिया ने जो है पिछले साल अलमाटी और 2020 में दिल्ली में भी गोल्ड मेडल जीते थे। नेक्स्ट है, मंगोलिया में आयोजित एशियन कुश्ती चैंपियनशिप में बजरंग पुनिया ने कौन सा पदक जीता है? तो दोस्तों इसमें बजरंग पुनिया ने रजत पदक जीता है और उन्होंने पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में जो है यह पदक अपने नाम किया है।
नेक्स्ट, मंगोलिया में आयोजित एशियन कुश्ती चैंपियनशिप में दीपक पुनिया ने कौन सा पदक जीता है? तो दीपक पुनिया ने जो है इसमें रजत पदक जीता है इन्होंने भी। ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो दीपक पुनिया जो है वो वो फ्री स्टाइल छियासी किलोग्राम भार वर्ग में यह पदक जीतने में कामयाब रहे हैं और ये प्रतियोगिता जो है मंगोलिया के उलान बटोर में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में अंशु मलिक ने कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने इसमें रजत पदक जीता है। ऑप्शन बी इसका आंसर है। और अंशु मलिक जो है वो जींद जिले के निडाना गांव की रहने वाली है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध गीत हिंद दी चादर में हरियाणा के कितने ऐतिहासिक गुरुद्वारे दिखाई देंगे? तो ये है सात गुरुद्वारे जो कि इसमें है। तो हरियाणा सरकार ने जो है नौवें पातशाह श्री गुरु तेग बहादुर जी का चार सौवां प्रकाश वर्ष जो अभी हाल ही में मनाया था, और उसी के अवसर पर जो है ये गीत लॉन्च किया गया था, जिसमें जो है रोहतक स्थित मंजी साहिब गुरुद्वारा और करनाल में झींवरहेड़ी स्थित गुरुद्वारा श्री बंदा साहिब और कैथल में जो है गुरुद्वारा श्री गढ़ी साहिब, कुरुक्षेत्र का गुरुद्वारा श्री थानेसर और यमुनानगर का गुरुद्वारा श्री बुरिया साहिब, यमुनानगर का दूसरा गुरुद्वारा है जो कि श्री तजेवाला साहिब और अम्बाड़ा का गुरुद्वारा श्री लखनऊ साहिब। ये इसके अंदर जो है वो इस गीत के अंदर दिखाए गए हैं। नेक्स्ट है, किस जिले के मेडिकल कॉलेज का नाम गुरु तेग बहादुर रखा जाएगा? तो ये है यमुनानगर। ऑप्शन डी इसका आंसर है। यहाँ पर साठ एकड़ में मेडिकल कॉलेज जो वो बनाया जा रहा है। नेक्स्ट है, हरियाणा फ्री साइकिल योजना 2022 के तहत श्रमिकों को कितने रुपए तक वित्तीय सहायता दी जाती है? तो ये है तीन हजार रुपये तक की वित्तीय सहायता इसके तहत दी जाती है। ऑप्शन डी इसका आंसर है। और श्रम विभाग हरियाणा जो है यह देता है। नेक्स्ट, श्री गुरु तेग बहादुर जी के चार सौवें प्रकाश पर्व पर हरियाणा के किस जिले में राज्य स्तरीय समारोह आयोजित किया गया? ये किया गया है पानीपत में। ऑप्शन ए इसका आंसर है। 24 अप्रैल 2022 को यह समारोह आयोजित किया गया था। तो गुरु तेग बहादुर जी जो है वो सिखों के नौवें गुरु थे और उनका जन्म सोलह सौ इक्कीस में अमृतसर में हुआ था। तो इनकी माता जी का नाम जो है वो नानकी था और इनके पिताजी का नाम गुरु हरगोबिंद सिंह था। तो दोस्तों जो इनके पिताजी थे गुरु हरगोबिंद सिंह, ये सिखों के छठवें गुरु थे। नेक्स्ट, किस विश्वविद्यालय में गुरु तेग बहादुर पीठ स्थापित की जाएगी? तो ये की जाएगी कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में। ऑप्शन डी इसका आंसर है। नेक्स्ट, एनसीआर के जिलों में 10 साल पुराने डीजल कृषि वाहनों को कब तक की छूट दी गई है? तो ये है जून 2025 तक की। ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो हरियाणा के एनसीआर में शामिल 14 जिलों में जो डीजल से चलने वाले 10 साल पुराने कृषि वाहनों को जून 2025 तक की छूट दी गई है।
नेक्स्ट, हरियाणा सरकार अपने कर्मचारियों को तनाव मुक्त रखने के लिए दफ्तरों में कौन सा ब्रेक जो है वो उपलब्ध करवाएगी? तो ये है yoga break, option A answer है इसका। तो इस दौरान जो है दस पंद्रह मिनट के अंदर योग की कुछ विशेष क्रियाएं जो है वो इसमें जो है कर्मचारियों को करवाई जाएगी। तो दोस्तों जो अभी हम आपको ये क्वेश्चंस करवा रहे हैं, ये सभी क्वेश्चंस पूरी डिटेल्स के साथ में जो है हमने जो pdf फाइल बना रखी है उनके अंदर डाले हुए हैं और pdf का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उन pdf के अंदर जो है हमने जो भी मंथ है उसी के अंदर जो इम्पोर्टेंट डेज हैं उनको भी डाल रखा है, इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक भी हैं और उसके अंदर जो मंत्रिमंडल हो गया आपका, जो इसमें भी फेरबदल हुए थे वो भी हैं, जो बजट है आपका वो भी डाले हुए हैं। तो pdf का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप एक बार इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन देख लीजिए, वहाँ से आप pdf buy कर सकते हैं। इसके अलावा जो हमारी वेबसाइट है haryana current GK dot com, आप उस पर विजिट करके भी जो है ये सभी क्वेश्चंस और pdf वीडियोस भी देख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस शहर में विश्व कौशल केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो ये की जाएगी गुरुग्राम में, ऑप्शन डी इसका आंसर है। नेक्स्ट, हरियाणा कौशल विकास मिशन ने जर्मनी में युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए किसके साथ अनुबंध किया है? तो ये किया है मैजिक बिलियन के साथ, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो हरियाणा कौशल विकास निगम ने जो है राज्य के युवाओं को जर्मनी में अंतरराष्ट्रीय अप्रेंटिसशिप और रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए मैजिक बिलियन के साथ अनुबंध किया है। नेक्स्ट, किस राज्य ने तमिलनाडु को हराकर बारहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो ये जीता है हरियाणा ने, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो हरियाणा ने तमिलनाडु को फाइनल में पराजित किया था और ये प्रतियोगिता जो है मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट, किस हरियाणवी खिलाड़ी को बीबीसी सर्वश्रेष्ठ उदीयमान खिलाड़ी का अवार्ड दिया गया है? तो ये है शेफाली वर्मा को, ऑप्शन बी इसका आंसर है। शेफाली वर्मा जो है वो रोहतक की रहने वाली है। नेक्स्ट, हरियाणा के किस जिले में रामधन सिंह बीज फार्म स्थित है? तो ये है हिसार जिले में, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो हिसार के अंदर जो है ये एच है, इसके अंदर रामधन सिंह बीज फार्म है ये। नेक्स्ट, किस राज्य में मनरेगा मजदूरी की राशि सबसे अधिक है? तो ये है हरियाणा के अंदर, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो सबसे अधिक मजदूरी वाले पांच केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों में जो हरियाणा तीन सौ इकतीस रुपये प्रतिदिन के साथ पहले स्थान पर है और सबसे कम जो है वो मध्य प्रदेश में है दो सौ चार रुपये। नेक्स्ट, हरियाणा के किस जिले में अमरावती पर्वत श्रृंखला में ट्रैकिंग और जंगल सफारी बनाई जाएगी? तो ये है गुरुग्राम में, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो गुरुग्राम और नूह के लगभग अड़तीस सौ हेक्टेयर भूमि पर यह प्रोजेक्ट प्रस्तावित है।
नेक्स्ट है चालीसवीं all India police equestrian championship और माउंटेड पुलिस ड्यूटी मीट 2022 में हरियाणा पुलिस ने कितने पदक जीते हैं? तो दोस्तों इसमें हरियाणा पुलिस ने कुल पाँच पदक जीते हैं। ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो इन पाँच में जो है एक स्वर्ण, एक रजत और तीन कांस्य पदक है। तो दोस्तों इसमें जो हरियाणा पुलिस के महानिदेशक यानी कि डीजीपी हैं वो प्रशांत कुमार अग्रवाल है, यानी कि पी के अग्रवाल। नेक्स्ट है किसे और अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए हरियाणा सरकार ने crime and criminals tracking network system को अपग्रेड करने का निर्णय लिया है? तो ये है हरियाणा पुलिस को। ऑप्शन ए इसका आंसर है। नेक्स्ट है हरियाणा के मुख्यमंत्री ने किस जिले में स्थित भाली आनंदपुर गांव में राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय के बहुमंजिला भवन का उद्घाटन किया? तो ये है रोहतक में। ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल जो है उन्नीस सौ पैंसठ में लगभग ग्यारह वर्ष की आयु में इस विद्यालय में छठी कक्षा में इन्होंने प्रवेश लिया था। नेक्स्ट हरियाणा के किस जिले में एक मिनी एयरपोर्ट बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा महेंद्रगढ़ जिले में बाछोद हवाई पट्टी पर। तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो इस हवाई पट्टी को विस्तारित करने के लिए जो फिलहाल जो है इसकी लंबाई को चौबीस चौंतीस सौ इक्यासी फीट से बढ़ाकर पाँच हज़ार फीट जो है उसको किया जाएगा। नेक्स्ट है कौन सा राज्य यूएवी संचालित गवर्नेंस एप्लीकेशन को तीव्र गति प्रदान करने के लिए एक अलग निगम बनाने वाला पहला राज्य बना है? तो ये है हरियाणा। ऑप्शन डी इसका आंसर है। नेक्स्ट हरियाणा में ड्रोन पायलटों को ट्रेनिंग प्रदान करने के लिए कि, किसके तत्वावधान में प्रशिक्षण संस्थान जो है वो बनाया जाएगा? तो ये है दृश्य के तहत। ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो दृश्य जो है इसकी फुल फॉर्म है drone imaging and information service of Haryana limited. Next किस हरियाणवी ने तेरहवीं सीनियर महिला बॉडी बिल्डिंग प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है? तो ये जीता है गीता सैनी ने। ऑप्शन डी इसके आंसर है। तो ये है इसमें जो है झारखंड की माधवी बिलोचन दूसरे स्थान पर रही थी। नेक्स्ट हरियाणा में बिजली मीटर को किससे जोड़ा जा रहा है? तो ये जोड़ा जा रहा है परिवार पहचान पत्र यानी कि फैमिली आईडी से। तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट किस गांव को नगर पालिका से हटाकर फिर से ग्राम पंचायत का दर्जा दिया गया है? तो ये है बास, जो कि हिसार जिले के नारनौद हलके के अंदर गांव है बास। इसको जो है नगर पालिका से हटाकर ग्राम पंचायत का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट हरियाणा के किस नौ वर्षीय बच्चे ने जूनियर मिस्टर पर्सनैलिटी में का खिताब जो है वो जीता है? तो ये है परवर सभरवाल। ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो ये अम्बाड़ा जिले के रहने वाले हैं नौ वर्षीय बच्चे।
नेक्स्ट हरियाणा में नेशनल हाईवे पोंटा मार्ग को जगाधरी से कहाँ तक फोर लेन बनाया जाएगा? तो ये है जगाधरी से ताजेवाला तक, ऑप्शन डी इसका आंसर है, ताजेवाला। तो इससे जो है हरियाणा के अलावा हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश के लोगों को भी फ़ायदा पहुंचेगा। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में प्रदेश का पहला पाँच मंजिला आधुनिक टीबी अस्पताल बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है अम्बाला में, ऑप्शन डी इसका आंसर है, जो कि लगभग दो एकड़ भूमि पर चौवन करोड़ की लागत से बनाया जाएगा। और ये प्रदेश का पहला जो पाँच मंजिला आधुनिक टीबी हॉस्पिटल है। नेक्स्ट है, उदयपुर में आयोजित उनतालीसवीं वार्षिक सम्मेलन व राष्ट्रीय संगोष्ठी में सर्वश्रेष्ठ मौखिक और सर्वश्रेष्ठ पोस्टर के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है डॉक्टर रविदत्त को, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। डॉक्टर रविदत्त जो है हिसार जिले में स्थित लुवास के इसमें जो है सहायक प्रधानाध्यापक है। नेक्स्ट, किस हरियाणवी को जल शक्ति मंत्रालय का वाटर हीरो अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ये किया गया है स्वाति नैन को, ऑप्शन सी आंसर है। करनाल जिले के रहने वाली है स्वाति नैन। तो जल शक्ति मंत्रालय द्वारा स्वाति को दस हजार रुपये का नगद पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट, हरियाणा साहित्य अकादमी ने युवा लेखकों को दी जाने वाली सम्मान राशि बढ़ाकर कितना करने का फैसला किया है? तो ये किया गया है पचास हज़ार रुपये से बढ़ाकर एक लाख रुपए करने का, अब इसको एक लाख रुपए कर दिया गया है। और इसके अलावा अब यह सम्मान जो हर वर्ष दो लेखकों के बजाय चार युवा लेखकों को दिया जाएगा। तो इसमें दो चेंज है, एक तो पचास से इसकी सम्मान राशि एक लाख की गई, दूसरा इसको जो है दो से चार बंदों को दिया जाएगा। नेक्स्ट है, सर्वोच्च युवा पुरस्कार पाने में हरियाणा देश में किस स्थान पर है? तो इसमें हरियाणा दूसरे स्थान पर है। तो हरियाणा में जो है पिचपन युवाओं को यह पुरस्कार अब तक दिया जा चुका है और महाराष्ट्र में सत्तावन युवाओं को यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट, किस राज्य ने हर घर नल से जल मिशन के टारगेट को पूरा कर लिया है? तो ये है हरियाणा ने, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो हरियाणा सरकार के प्रयासों के कारण जो है राज्य में दो वर्ष पहले ही यानी कि वर्ष 2022 में 100 प्रतिशत घरों में नल से जल पहुंचा दिया गया है। यह सरकार के तहत किया गया है। नेक्स्ट है, हरियाणा में कहाँ पर फिल्म सिटी बनाई जा रही है? तो ये बनाई जा रही है पंचकुला जिले में एचएमटी पिंजौर में, जो कि 60 एकड़ भूमि पर बनाई जा रही है। नेक्स्ट है, वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए एनसीडीएफआई ई मार्केट के सक्रिय भागीदारी पुरस्कार से किसे नवाजा गया है? तो ये है ऑप्शन बी, हरियाणा डेयरी विकास सहकारी परिसंघ।
नेक्स्ट है, हरियाणा का कौन सा स्वास्थ्य केंद्र देश का पहला री सर्टिफिकेशन प्राप्त करने वाला स्वास्थ्य केंद्र बन गया है? तो ये है दोस्तों कृष्णा नगर गामड़ी पीएचसी, जो कि कुरुक्षेत्र की है। तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो इससे पहले जो है फरवरी 2018 में कृष्णा नगर गामड़ी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पहला राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक वाला केंद्र बना था और अब जो है ये देश का पहला रीसर्टिफिकेशन प्राप्त करने वाला स्वास्थ्य केंद्र भी बन गया है। नेक्स्ट है, विशेष साहित्य साधना सम्मान 2021 के लिए किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है डॉक्टर जय भगवान गोयल को, जो कि कुरुक्षेत्र के रहने वाले हैं। और डॉक्टर जय भगवान गोयल को जो साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में हाल ही में राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद द्वारा पद्मश्री सम्मान भी दिया जा चुका है। तो इनकी जो है तीस से अधिक पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। और दोस्तों जो विशेष साहित्य साधना सम्मान है, इसकी सम्मान राशि पाँच लाख रुपए है। दोस्तों अगर आप हमारी pdf फाइल जो है वो buy करना चाहते हैं तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखा है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन भी ज़रूर चेक कर लीजिएगा और हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर लीजिएगा Haryana current GK dot com पे। नेक्स्ट है, हरियाणा साहित्य अकादमी ने आजीवन साहित्य साधना सम्मान 2021 के लिए किसे चुना है? तो ये चुना है इसमें आपके रोहित यादव को, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो रोहित यादव जो है मंडी अटेली महेंद्रगढ़ के रहने वाले हैं और आजीवन साहित्य साधना सम्मान की सम्मान राशि जो इसमें सात लाख रुपए हैं। नेक्स्ट है, महाकवि सूरदास सम्मान 2021 के लिए किसे चुना गया है? तो इसके लिए हरे राम समीप को चुना गया है, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो हरे राम समीप जो है वो फरीदाबाद के रहने वाले हैं और महाकवि सूरदास सम्मान में जो है पाँच लाख रुपए पुरस्कार राशि दी जाती है। नेक्स्ट, पंडित माधव प्रसाद मिश्र सम्मान 2021 के लिए किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है डॉक्टर रमाकांत शर्मा को, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो भिवानी के रहने वाले हैं डॉक्टर रमाकांत शर्मा। और दोस्तों जो पंडित माधव प्रसाद मिश्र सम्मान है, इसमें ढाई लाख रुपए की पुरस्कार राशि दी जाती है। तो ये दोस्तों जो ये अभी आपको बता रहे हैं ये पुरस्कार, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, तो इन्हें आप ज़रूर याद करिएगा, आपके CET के एग्जाम में आ सकते हैं ये। नेक्स्ट है, बाबू बाल मुकुंद गुप्त सम्मान 2021 के लिए किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है डॉक्टर प्रद्युमन भल्ला को, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो कैथल के रहने वाले हैं डॉक्टर प्रद्युमन भल्ला और जो ये बाबू बाल मुकुंद गुप्त सम्मान है, इसमें ढाई लाख रुपए का पुरस्कार राशि दी जाती है।
नेक्स्ट है देश बंधु गुप्त सम्मान 2021 के लिए किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है रघुविंदर यादव को, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो रघुविंदर यादव जो है वो वरिष्ठ कवि और संपादक हैं जो कि नारनौल के रहने वाले हैं और देशबंधु गुप्त सम्मान में भी ढाई लाख रुपए जो है वो पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट है पंडित लक्ष्मीचंद सम्मान 2021 के लिए किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है वी एम बेचैन को, ऑप्शन डी इसका आंसर है। भिवानी के रहने वाले हैं वी एम बेचैन और इनको हरियाणवी भाषा एवं साहित्य के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए पंडित लक्ष्मीचंद सम्मान 2021 से दिया गया है। तो इसमें भी पुरस्कार राशि ढाई लाख रुपए है। नेक्स्ट है जनकवि मेहर सिंह सम्मान 2021 के लिए किसे चुना गया है? तो यह चुना गया है लहना सिंह अत्री को। तो लहना सिंह अत्री जो है वो करनाल के रहने वाले हैं और जनकवि मेहर सिंह सम्मान में भी ढाई लाख रुपए की पुरस्कार राशि दी जाती है। नेक्स्ट है हरियाणा गौरव सम्मान 2021 के लिए किन्हें चुना गया है? तो ये है doctor Rajendra Gautam, option D इसका आंसर है। तो डॉक्टर राजेंद्र गौतम दिल्ली के रहने वाले हैं और हरियाणा गौरव सम्मान जो है वो राष्ट्रीय स्तर पर साहित्य के क्षेत्र में प्रदेश का नाम गौरवान्वित करने के लिए दिया जाता है और इसकी सम्मान राशि जो है वो ढाई लाख रुपए है। नेक्स्ट है श्रेष्ठ महिला रचनाकार सम्मान 2021 के लिए किन्हें चुना गया है? तो दोस्तों ये दिया गया है अंजू दुआ जेमिनी और नमिता राकेश को, तो जो कि ऑप्शन ए इसका आंसर है और ये फरीदाबाद के रहने वाली हैं। तो श्रेष्ठ महिला रचनाकार सम्मान की सम्मान राशि भी ढाई लाख रुपए है। नेक्स्ट है कवि दयाचंद मायना सम्मान 2021 के लिए किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है शमशेर कौशल्या को, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो शमशेर कौशल्या महेंद्रगढ़ के रहने वाले हैं और कवि दयाचंद मायना सम्मान में जो है ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं। नेक्स्ट है स्वामी विवेकानंद युवा लेखक सम्मान 2021 के लिए किसे चुना गया है? इसके लिए जो है श्रुति राविश को चुना गया है, ऑप्शन डी इसका आंसर है। और श्रुति राविश जो सोनीपत के रहने वाले हैं, इन जो स्वामी विवेकानंद युवा लेखक सम्मान है इसमें जो एक लाख रुपए का पुरस्कार दिया जाता है। तो ये पुरस्कार राशि भी आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट विशेष हिंदी सेवी सम्मान 2021 के लिए कितने व्यक्तियों को चुना गया है? इसके लिए छह व्यक्तियों को चुना गया है, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो हरियाणा साहित्य अकादमी ने जो है वर्ष 2021 से विशेष हिंदी सेवी सम्मान शुरू किया है। नेक्स्ट है इंडिया स्टेट फॉरेस्ट 2021 की रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा में कितने वर्ग किलोमीटर वन है? तो ये है ऑप्शन डी 1603.48 वर्ग में।
नेक्स्ट, किस राज्य ने मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना का फसल बीमा पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये किया है हरियाणा ने। तो हरियाणा के कृषि मंत्री जेपी दलाल हैं, इन्होंने जो है मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना के नाम से जो है नए बागवानी फसल बीमा पोर्टल की शुरुआत की है। तो इसके तहत जो है प्रतिकूल मौसम और प्राकृतिक आपदाओं के कारण फसलों को होने वाले नुकसान की भरपाई जो किसानों को की जाती है। और इसमें जो है इस योजना में चौदह सब्जियां, दो मसाले और पांच फल सहित कुल इक्कीस फसलें शामिल हैं। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने कितने राज्य पुलिस पुरस्कार देने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है? तो ये है तीन, अभी जो हाल ही में नए शुरू किए गए हैं। ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो इनमें जो है वीरता के लिए मुख्यमंत्री पदक है, जांच में उत्कृष्टता के लिए गृह मंत्री पदक है और अन्य बेहतर कार्य करने के लिए हरियाणा पुलिस उत्तम सेवा पदक, ये तीन नए पदक को मंजूरी दी गई है। नेक्स्ट, हरियाणा के किस गांव में राव वीरेंद्र सिंह खेल परिसर बनाया जाएगा? ये बनाया जाएगा आपके गुरुग्राम जिला के वजीराबाद में। ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री ने किस जिले में दो सॉरी तीन सौ पच्चीस करोड़ रुपए की परियोजनाओं की आधारशिला रखी है? तो ये रखी है पंचकुला में। ऑप्शन ए इसका आंसर है। और मुख्यमंत्री ने पंचकुला को देश का दूसरा आदर्श महानगर बनाने की भी बात कही है। नेक्स्ट है, हरियाणा का दूसरा आईआईएम किस जिले में बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है गुरुग्राम में। और पहला जो है आईआईएम है ये आपके इसमें जो है रोहतक में है। तो ऑप्शन डी इसका आंसर है। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार किस देश में निवेश को लुभाने के लिए एक हेल्प डेस्क स्थापित करेगी? ये है कनाडा। ऑप्शन बी इसका आंसर है। नेक्स्ट, पचासवीं राष्ट्रीय महिला हैंडबॉल प्रतियोगिता का खिताब किस राज्य ने जीता है? ये हरियाणा ने जीता है, फाइनल में दिल्ली को पराजित करके। और हरियाणा हैंडबॉल एसोसिएशन के अध्यक्ष दिग्विजय सिंह चौटाला है। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने खिलाड़ियों को तृतीय श्रेणी की नौकरियों में कितने प्रतिशत का आरक्षण दिया है? ये दिया है तीन प्रतिशत का आरक्षण। इसे एक बार तो इन्होंने कैंसिल कर दिया था, परंतु अब इसको फिर से बहाल कर दिया है। और चतुर्थ श्रेणी की नौकरियों में दस प्रतिशत कोटा जारी रखा है। नेक्स्ट है, इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर का नया वीसी किसे नियुक्त किया गया है? ये किया गया है प्रोफेसर जेपी यादव को। ऑप्शन डी इसका आंसर है। जेपी यादव जब मूल रूप से झज्जर जिले के खेड़ी खातीवास गांव के रहने वाले हैं और इन्हें तीन साल के लिए जो है वो इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर का वीसी बनाया गया है।
नेक्स्ट है, बीसवीं नेशनल पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में एकता भयान ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो इसमें इन्होंने दो स्वर्ण पदक जीते हैं, एक डिस्कस थ्रो में और एक क्लब थ्रो में। ये हिसार जिले के रहने वाली है। नेक्स्ट, हरियाणा के किस पूर्व विधायक ने अपनी चार में से तीन पेंशन छोड़ने का फैसला किया है? ये किया है निर्मल सिंह ने। तो निर्मल हरियाणा में जो है चार बार के विधायक रह चुके निर्मल सिंह, इन्होंने अपनी चार में से तीन पेंशन जो है वो छोड़ने का फैसला किया है। तो अभी हाल ही में जो है आम आदमी पार्टी ने Punjab one MLA one pension लागू किया है। तो दोस्तों ये जो है एक समस्या ही कह सकते हैं आप कि विधायकों को जो है जितनी बार वो विधायक बनते हैं उन्हें पेंशन दी जाती है, जो कि और सरकार कर्मचारियों को जो है पेंशन ख़त्म कर रही है और विधायकों के लिए ये सुविधा है। तो आप ही देखिए कि ये सुविधा कैसी है। नेक्स्ट, हरियाणा में प्रशिक्षण लेने वाले खिलाड़ियों की खुराक राशि बढ़ाकर कितने रुपए प्रतिदिन कर दी गई है? तो ये है ढाई सौ रुपये से बढ़ाकर चार सौ रुपये कर दी गई है, यानी कि इसमें डेढ़ सौ रुपये की बढ़ोतरी की गई है। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने मेडल विजेताओं को दिए जाने वाले कैश अवार्ड के लिए कौन सी शर्त हटा दी है? तो ये है भार वर्ग की शर्त हटा दी है। पहले जो है ये भार वर्ग की इसमें शर्त होती थी। नेक्स्ट, किस हरियाणवी को जल प्रहरी सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है सोनीपत जिले के रहने वाले अभिमन्यु दहिया को। ऑप्शन बी इसका आंसर है। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने जेल वार्डरों की भर्ती किस पैटर्न पर करने का निर्णय लिया है? तो ये है पुलिस के पैटर्न पर। ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट है, बारहवीं नेशनल वुमेन हॉकी चैंपियनशिप किस टीम ने जीती है? तो ये हरियाणा ने जीती है फाइनल में झारखंड को पराजित करके, और ये प्रतियोगिता जो है आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट, हरियाणा के किस गांव की कहानी को हरियाणा के स्कूली पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा? तो ये है रोहनात गांव में। ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो अभी दोस्तों हाल ही में जो है हरियाणा में स्कूलों के जो इतिहास की पुस्तकें हैं उनका पाठ्यक्रम को चेंज किया गया है और उसमें जो हरियाणा के वीर हैं उनको शामिल किया गया है। नेक्स्ट, नितिन गडकरी ने किस जिले में आयोजित जन विकास रैली में पांच सड़क परियोजनाओं का लोकार्पण किया है? तो ये जो है सोनीपत में किया है इन्होंने। ऑप्शन डी इसका आंसर है। नेक्स्ट, भारत में सर्वश्रेष्ठ निजी अस्पताल का पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है मेदांता गुरुग्राम को। ऑप्शन बी इसका आंसर है। नेक्स्ट, अदालत के फैसलों को इलेक्ट्रॉनिक तरीके से तेजी से भेजने के लिए किस योजना को लॉन्च किया गया है? तो ये है फास्टर नाम से योजना, जिसको जो है chief justice N V Ramana ने लॉन्च किया है।
नेक्स्ट, हरियाणा में अनुसूचित वर्ग की महिलाओं को अपना खुद का रोजगार शुरू करने के लिए किस योजना को शुरू किया गया है? तो यह है महिला समृद्धि योजना। तो ऑप्शन ए इसका आंसर है, महिला समृद्धि योजना। इसके तहत जो है पिचहत्तर हज़ार रुपये का लोन जो है इन्हें प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट है, आईएमटी खरखोदा में मारुति को कितने एकड़ ज़मीन दी गई है? ये ज़मीन जो है 900 एकड़ ज़मीन दी गई है। तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। और नेक्स्ट है, हरियाणा में एक अप्रैल 2022 से कितने आंगनवाड़ी केंद्र जो है वो प्ले स्कूल में बदल दिए गए हैं? तो ये है चार हज़ार, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आप इसी तरह के हमारे लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल Sandeep Dhayal Edu को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।